हेलो एवरीवन, आज हम बंगाली मिठाई रसगुल्ला बनाएँगे। रसगुल्ला ऐसी मिठाई है जो कि लगभग सभी को पसंद आती है। रसगुल्ला बनाने के लिए हम पहले दूध से छेना तैयार करेंगे। तो दूध हमें गाय का ही लेना है, किसी भी छेने की मिठाई को गाय के दूध से ही बनाना चाहिए, तभी रिज़ल्ट अच्छा आता है। तो ये देखिए, आधा लीटर दूध मैंने गाय का लिया है, उसमें एक बॉईल आ गया है, उसके बाद हमने गैस बंद कर दिया है और गैस बंद कर कर हमें थोड़ा ठंडा होने देना है उसे। और फिर मैं दिखा देती हूँ आपको कि इसे हमें फाड़ने के लिए विनेगर लिया है मैंने, तो आप इसकी जगह नींबू का रस भी ले सकते हैं। तो ये विनेगर में मैं तीन चम्मच विनेगर में तीन चम्मच ही पानी ऐड करूँगी। और आप एक बात ध्यान रखिए कि विनेगर या नींबू रस जो भी है तैयार कर रहे हैं आप, उसे पानी डालकर ही डाइल्यूट करें और उसके बाद ही हमें दूध फाड़ना है। ए, मतलब जो डायरेक्ट आप इससे विनेगर से डायरेक्ट नींबू के रस से ना फाड़ें, क्योंकि इसमें डायरेक्ट नहीं डालना चाहिए और दूध ठंडा होने के बाद ही इसे हमें फाड़ना चाहिए। थोड़ा ठंडा हो जाए, बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना है, थोड़ा ठंडा करना है। तो ये थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें विनेगर डालेंगे और हमें ये दूध के ऊपर डिपेंड करता है। कई बार क्या होता है कि हमारा जो दूध रहता है, कोई भी लेते हैं हम किसी किसी पैकेट के दूध में या फिर जो भी डेयरी का लेते हैं उसमें जल्दी भी फट जाता है और कई बार टाइम भी लग जाता है। तो आप विनेगर हो या नींबू का रस है, जो भी आपने तैयार करके रखा है उसे थोड़ा एक्स्ट्रा ही रखें आप, तो ज़्यादा भी लग सकता है और कम भी लग सकता है, ऐसा है। तो एक्स्ट्रा ही लेना है हमें। तो ये देखिए, मैंने ये तीन चम्मच और तीन चम्मच पानी दोनों को मिक्स करा था, तो ये तो पूरा डल गया है, लेकिन मुझे लग रहा है कि अभी थोड़ा और इसमें लगेगा। तो मैं एक चम्मच विनेगर और ये वाइट विनेगर ही लिया है हमने, और इसमें एक डेढ़ चम्मच पानी करके मैं फिर से इसे फाड़ रही हूँ। तो ये छेना हमें बनाना है और ये थोड़ा थोड़ा कर कर ही डालें, तभी हमारा छेना बहुत सॉफ्ट बनेगा, वरना अगर एक साथ डाल देंगे आप तो ये छेना हमारा जो है बहुत टाइट बन जाएगा, फिर हमारे रसगुल्ले अच्छे सॉफ्ट रसगुल्ले नहीं बनेंगे। तो ये देखिए, अब हमारा ये पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है, दूध में से पानी अलग हो गया है और छेना अलग हो गया है। तो इस तरह से आप फिर एक जाली के ऊपर, छन्नी के ऊपर कपड़ा रख लीजिए, कॉटन का कोई भी चुन्नी, रुमाल कुछ भी रख सकते हैं। और फिर उसके ऊपर हमने ये छेने को डाल दिया है और फिर हम इसे साफ़ पानी से अच्छी तरह से तीन चार बार धोएँगे। इसे हमें अच्छे से धोना है। तो ये जब हम धोकर अच्छा तैयार कर लेंगे और फिर इसे हमें धोने के बाद अच्छे से निचोड़ लेना है। इसका जो खट्टापन है विनेगर का या फिर नींबू रस जो भी आपने यूज़ किया है उसका खट्टापन निकल जाएगा, इसलिए इसे धोना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये देखिए, अच्छे टाइट हाथ से इसे ऐसे निचोड़ देना है। अगर आपको जल्दी बनाना है तो आप इसे हाथ से ही पूरा पानी निकाल दें, या फिर आप थोड़ी देर पाँच से दस मिनट इसे इस तरह से छन्नी के ऊपर कुछ वज़न रख दें और इसे इस तरह से आप रख सकते हैं ऐसे करके। और बस दस मिनट बाद आप देखेंगे कि इसका पानी पूरी तरह से निकल गया है। तो देखिए, हमारा छेना बनकर तैयार हो गया है, बिल्कुल सॉफ्ट छेना बना है।
ये बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये आधा लीटर दूध से बनाया हुआ छेना है। आप इसी तरह से एक लीटर, दो लीटर जितने भी बनाना चाहें बना सकते हैं। हमारे रसगुल्ले ये बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे, देखिए आप। अब ये जो हाथ की जो हमारी हथेली है ना, उससे हमें हल्के हल्के से इसे ऐसे मल देना है, मसल मसल कर तैयार करना है, क्योंकि और इसे बहुत तेज़ हाथ से भी नहीं करना तो इसमें गर्माहट आ जाएगी तो हमारे रसगुल्ले अच्छे नहीं बनेंगे। और इसे 10 मिनट, सात से दस मिनट तक इसे हमें इस तरह से ही मिक्स करना है। और ये मैंने आधा चम्मच कॉर्न स्टार्च डाला है, आप इसकी जगह अरारोट या मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों में से कुछ भी। तो मैं आपको ये दिखा देती हूँ कि हमारा ये तैयार हो चुका है। और ये देखिए गोली बना के दिखा रही हूँ मैं एक ये बॉल कितना बढ़िया हमारी बिल्कुल चिकनी बॉल बनकर तैयार हुई है। तो बस हमें ऐसा ही चाहिए था। अब इसकी हमें चाशनी तैयार करना है तो मैं दिखाती हूँ कि एक कटोरी चीनी में हम चार से पाँच कटोरी तक पानी ऐड कर सकते हैं। तो इसकी हमें एक चाशनी नहीं बनाना है, ऐसे कुछ थिक या कुछ तार की नहीं बनाना है, सिर्फ हमें इसे पतला ही रखना है। पानी जैसे बॉईल हो जाएगा ना, बस ये घुल जाए हमारी चीनी, उतना ही हमें रखना है। तो ये हमारी चीनी घुल जाएगी जब तक हम इसके बॉल तैयार कर लेते हैं रसगुल्ले के। तो ये देखिए आप छोटे-छोटे साइज़ के बनाएं या बड़े, आपको जो भी साइज़ बनाना है, आकार अपने हिसाब से आप बड़ा छोटा रख सकते हैं बॉल का। तो ये मैं छोटे बना रही हूँ, पर ध्यान रखें कि आप जिस भी साइज़ के बनाएंगे उससे ये साइज़ अपना डबल कर लेगा बनने के बाद, इसलिए आप थोड़ा ध्यान से ही बनाएं। और हमें जब ये रसगुल्ले की जो चाशनी हमने बनाई है ना चीनी वाली, वो अच्छे चौड़े बर्तन में ही रखना है। ये देखिए घी अगर हमारा इस तरह से हाथ पर आ रहा है, मतलब हमारा ये अच्छे से ये जो छेना है तैयार हो चुका है और ये हमारी बॉल भी अच्छी तरह से बन गई है। तो ये चौड़ा बर्तन ही लेना है क्योंकि इसमें जगह काफ़ी रहना चाहिए रसगुल्ले के लिए, क्योंकि जब ये बॉल डालेंगे तो ये बॉल साइज़ में बहुत बड़ी हो जाएंगी, इसलिए। और एक एक कर कर ही डालें और अच्छे उबलती हुई चाशनी में ही डालना है हमें। जब हमारे ये पानी में अच्छी तरह से बॉईल आए ना तभी डालना है और एक एक ही डालना है ऐसे। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इन इन्हें जगह अच्छे से मिलना चाहिए बनने के लिए। तो ये इस तरह से हमें सारी बॉल डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे हमें खुला ही पकने देना है, दो से तीन मिनट, ज़्यादा नहीं, दो तीन मिनट तक इसे खुला पकने देंगे। और तब तक हम इसमें जो हमें एक डालना है मैदे का, मैं थोड़ा सा एक आपको घोल बना के दिखाती हूँ। आप ये मैदे के घोल की जगह अरारोट का घोल या तो फिर एक रीठा आता है ना, रीठा, उसका पानी भी आप डाल सकते हैं रीठे को गला के। बस ध्यान ये रखना है कि रीठे के पानी को बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, अगर आप ज़्यादा डाल देंगे तो कड़वा हो जाएगा, इसलिए एक दो चम्मच ये हम इसलिए डालते हैं ताकि जो फेस जो रहता है ना ऊपर तक अच्छे से ये रसगुल्ले हमारे पक जाएं।
ये जो बबल्स बन रहे हैं ना, ये उसी वजह से तो आप मैदा घोल के भी डाल सकते हैं अच्छा पतला करके, या फिर आप रीठे को भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारे बहुत अच्छी तरह से बन गए हैं। ये मैंने 10 मिनट बाद चेक किया है। आप इसे पूरा 20 मिनट तक पकाना है और बीच में अगर आपको लगता है कि चाशनी गाढ़ी हो रही है तो आप थोड़ा थोड़ा पानी लेके गर्म पानी कलछी से साइड में से डाल सकते हैं थोड़ा थोड़ा गर्म पानी लेकर। वैसे तो ज़रूरत नहीं पड़ती है, अगर एक्स्ट्रा डालते हैं तो मैंने, मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी है, लेकिन मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसमें पानी ज़रूर डाल देना चाहिए ये इस तरह से, क्योंकि अगर आपको लगता है कि पानी कम हो गया है, रसगुल्ले में चाशनी गाढ़ी हो रही है तो बहुत गाढ़ा नहीं रहना चाहिए, थोड़ा इसे पतला ही रहना चाहिए। बस इतना होने के बाद अब हम इसे 20 मिनट के बाद ढक कर रख दिया है और फिर इसे फ्रिज में हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। और ये देखिए, बिल्कुल सॉफ्ट रसगुल्ले बनकर हमारे तैयार हो गए हैं। मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ कि कितनी अच्छी जाली भी आई है हमारी। ये देखिए, और ठंडे ठंडे सर्व कीजिए। Thank you friends.